हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कशन करेंगे Clutch के, कि ऑटोमोबाइल्स में Clutch का क्या फंक्शन होता है, क्या उसका construction होता है और कैसे वो कार्य करता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक Singal plate clutch है, जो कि आज हम डिस्कशन भी Singal plate clutch का ही करने वाले हैं। तो ये Singal plate clutch का construction है, तो इसमें आप देख सकते हैं इसके जो भाग हैं, जो इसके के भागों को क्या क्या कहते हैं। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर ये एक क्लच प्लेट है। क्लच प्लेट का जो आप बीच में देख रहे हैं ये हब है, और ये हब के साथ ये जो देख रहे हैं आप ये हब के साथ ये फ्लेंज बना हुआ है। फ्लेंज में क्या होता है, स्प्लाइंस स्प्लाइंस बने रहते हैं। इन स्प्लाइंस के द्वारा जो काउंटर शाफ्ट होती है, जो ड्राइव शाफ्ट होती है या आउटपुट शाफ्ट होती है, इसी के द्वारा जो ड्राइव होती है Clutch के द्वारा रियर व्हील तक जाती है। और ये लाइनर है, फ्रिक्शन लाइन, लाइनर है। ये लाइनर का जो मटेरियल होता है ये होता है एस्बेस्टस का बना हुआ होता है, जिसमें स्टील की वायर के साथ ये बना हुआ होता है। और ये जो नीचे आप देख रही हैं टॉर्सन स्प्रिंग है। ये स्प्रिंग जो होती है, स्प्रिंग का जो इसमें फंक्शन होता है, क्योंकि एक होता है ड्राइव, जब फ्लाईव्हील जो होता है वो ड्राइव होता है, ड्राइव प्लेट होती है और ये होती है ड्रीवन प्लेट। तो जब ड्रीवन और ड्राइव जब इंगेज और डिसंगेज करने के लिए इसको फ्लाईव्हील के साथ इंगेज और डिसंगेज किया जाता है, तो उस समय क्या होता है, इस वाले पोर्शन में, इसमें, इसके हब में और क्लच प्लेट में जर्किंग आती है। तो उस जर्किंग को एब्जॉर्ब करने के लिए टॉर्सन स्प्रिंग का इस्तेमाल किया जाता है, जिनको डैम्पिंग स्प्रिंग भी बोला जाता है, क्योंकि ये डैम्प जो जर्क लगता है, जो झटका लगता है, उसको डैम्प करने का काम करते हैं, इसलिए इनको डैम्पिंग स्प्रिंग भी बोला जाता है। अब यहाँ पर जानते हैं कि जो क्लच प्लेट होता है, Clutch जो होती है वो किस प्रिंसिपल, किस, किस सिद्धांत पर वो कार्य करता है। Clutch घर्षण के सिद्धांत पर काम करता है, ये फ्रिक्शन के प्रिंसिपल पर काम करता है। जब आपने देखा होगा, जब जो फ्लाईव्हील घूमता है, फ्लाईव्हील के साथ प्रेशर प्लेट की सहायता से क्लच प्लेट को फ्रिक्शन कराया जाता है, तो फ्रिक्शन करने से क्या होता है, वो दोनों ड्राइव और ड्रिवन एक यूनिट बनकर मूव करने लग जाते हैं, जिसको अभी हम समझेंगे। जब दो खुरदुरी सतह वाली क्लच प्लेट एक दूसरे के संपर्क में आती हैं, दोनों खुरदुरी प्लेट है क्योंकि जो क्लच प्लेट है, क्लच प्लेट के दोनों तरफ लाइनर लगे रहते हैं, तो वह एक ही इकाई के रूप में घूमने लगती है। यह दो प्लेटों के बीच घर्षण के कारण ही संभव होता है। तो क्लच प्लेट को फ्रिक्शन जो यहाँ पर ड्राइव को इंगेज डिसंगेज कराया जाता है गाड़ियों में, वो फ्रिक्शन के सिद्धांत पर कराया जाता है, जिसको आप ये एनिमेशन के द्वारा समझें। ये ड्राइव डिस्क है, इसको आप फ्लाईव्हील भी मान सकते हैं। ड्राइव डिस्क अभी घूम रही है लेकिन ड्रिवन डिस्क नहीं घूम रही है। तो ड्रिवन डिस्क कब जब घूमेगी, जब इन इसको उसके साथ रगड़ कराया जाएगा, उसके साथ मैश कराया जाएगा, तो उस समय क्या होगा, क्योंकि पीछे से प्रेशर प्लेट का दबाव भी रहता है, तो प्रेशर प्लेट के दबाव या प्रेशर के कारण क्या होता है, वो दोनों एक यूनिट बनकर कार्य करते हैं, जिसको आप समझें एक बार यहाँ पर। ये ड्रिवन प्लेट गई वहाँ पर, ड्रिवन प्लेट जब वहाँ पर जाती है तो वो क्या करता है, एक ही यूनिट बनकर घूमने लगता है। जैसे ये देखिए आप, ये गया और ये अब एक ही यूनिट बनकर घूमने लगा। तो इसी सिद्धांत पर Clutch यहाँ पर ऑटोमोबाइल्स में Clutch जो फ्रिक्शन Clutch होता है वो कार्य करता है। इसके टाइप्स जो होते हैं Clutch के जो टाइप्स हैं, टाइप्स है सबसे पहले अगर हम बात करें पॉजिटिव Clutch, पॉजिटिव Clutch का इस्तेमाल यहाँ पर किया नहीं जाता क्योंकि पॉजिटिव Clutch क्या होता है, ये इंटरलॉकिंग सिस्टम होता है जहाँ पर ड्राइव शाफ्ट और ड्रिवन शाफ्ट दोनों को इंटरलॉक, मतलब दोनों को ड्राइव गियर या ड्रिवन गियर जो आप कहते हो इनको इंटरलॉक करके चलाया जाता है, घुमाया जाता है, ड्राइव दी जाती है, तो इसलिए वहाँ पर पॉजिटिव Clutch होता है। लेकिन यहाँ पर हम फ्रिक्शन Clutch की बात करें, ऑटोमोबाइल में फ्रिक्शन Clutch का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो जो फ्रिक्शन Clutch होते हैं वो होता है प्लेट और डिस्क टाइप Clutch होते हैं, जिसका हम आज डिस्कशन करेंगे। कोन Clutch, कोन Clutch क्या होता है, दो कोनें होती हैं, एक मेल एक फीमेल कोन होती है, उन दोनों को आपस में मैच कराकर ड्राइव इंगेज और डिसंगेज की जाती है। उसके बाद आता है सेंट्रीफ्यूगल Clutch. ऑटोमोबाइल में सेंट्रीफ्यूगल Clutch का भी इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आप वेरियोमेटिक इंजन, जैसे आप स्कूटी आपने सुनी होगी, देखी होगी, तो जो स्कूटी होती है स्कूटी में वेरियोमेटिक इंजन होता है। तो वेरियोमेटिक इंजन में क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल Clutch का ही इस्तेमाल किया जाता है <clears throat> ड्राइव को देने, इंगेज और डिसंगेज करने के लिए। उसके बाद आता है Singal plate clutch. जो प्लेट आज हम प्लेट प्लेट और डिस्क टाइप Clutch की बात करें, उसमें Singal plate clutch का हम आज डिस्कशन करने वाले हैं। और उसके बाद आता है multi plate clutch. Multi plate clutch का मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है, उसमें आप इसको समझ सकते हैं। अब इसका फंक्शन और construction समझते हैं कि ऑटोमोबाइल्स में जो क्लच प्लेट होती है उसका फंक्शन क्या होता है। Clutch एक यांत्रिक उपकरण है जिसका प्रयोग इंजन से आई शक्ति को एक भाग से दूसरे भाग में स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है। Clutch क्या है? Clutch एक यांत्रिक उपकरण है जिसका प्रयोग, जैसे आपने देखा होगा ऑटोमोबाइल में इंजन मूव होता है, इंजन मूव होने के बाद क्या होता है, गियर बॉक्स के द्वारा रियर व्हील को ड्राइव दी जाती है। अगर ये सिस्टम इसमें इसलिए लगाया जाता है क्योंकि देखो गाड़ी को कई बार अलग-अलग टॉर्क पर अलग-अलग स्पीड पर चलना होता है, तो वो हमेशा एक स्पीड पर तो गाड़ी चल नहीं सकती, तो उसको अलग-अलग स्पीड और अलग-अलग टॉर्क, क्योंकि गाड़ी में वजन लादना होता है तो उस समय हमें ज़्यादा टॉर्क की ज़रूरत होती है। तो ये सब सिस्टम, ये व्यवस्था करने के लिए Clutch का व्यवस्था रहती है, क्योंकि जब हम ये टॉर्क चेंज करते हैं या स्पीड चेंज करते हैं तो उस समय जो इंजन से जो ड्राइव आ रही है उसको इंगेज या डिसंगेज करना होता है। अगर हम सेम कंडीशन में एक ही स्पीड में इंजन चल रहा है और उसी स्पीड में हम इंगेज और डिसंगेज करेंगे, बिना ड्राइव को डिसंगेज करे हुए हम गियर को चेंज करेंगे, तो क्या होगा, वहाँ पर गियर टूट सकते हैं, तो वहाँ पर नुकसान हो सकता है। तो ऐसी व्यवस्था या फिर पॉसिबिलिटी नहीं होगी हम गियर चेंज कर पाएंगे, तो ऐसी व्यवस्था करने के लिए, ये सिस्टम करने के लिए यहाँ पर क्लच प्लेट का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ आप देख रहे हैं सबसे पहले जो ब्लैक कलर का आप देख रहे हैं इसके construction में ये फ्लाईव्हील है। फ्लाईव्हील जो होता है वो इंजन के साथ नट बोल्ट के द्वारा लगा हुआ होता है, जो ड्राइव प्लेट जिसको हम बोल सकते हैं, ड्राइव डिस्क भी बोल सकते हैं। और ये लाइनर है, लाइनर जो बीच में आप देख रहे हैं ये क्लच प्लेट है। क्लच प्लेट के दोनों तरफ लाइनर लगे हैं जो एस्बेस्टस के बने हुए होते हैं। ये बेयरिंग लगा हुआ है यहाँ पर। बेयरिंग क्या होता है, जो शाफ्ट होती है ये शाफ्ट को घूमने में सहायता देता है, इसलिए ड्राइव के साथ ये बेयरिंग के साथ मैच होकर चलती शाफ्ट। ये बीच वाली आप जो देख रहे हैं शाफ्ट है। ये थ्रस्ट बेयरिंग है, यहाँ पर आप देख रहे हैं थ्रस्ट बेयरिंग है। थ्रस्ट बेयरिंग जो होता है क्लच पेडल के साथ लिंकेज के द्वारा जुड़ा हुआ होता है। जब हम क्लच पेडल को दबाते हैं तो उस टाइम लिंकेज के द्वारा ही ये जो थ्रस्ट बेयरिंग होता है या रिलीज बेयरिंग जो होता है, ये जो प्रेशर प्लेट होती है, प्रेशर प्लेट की स्प्रिंग या फिंगर पर दबाव डालता है। ये क्लच हाउसिंग है जो आप आउटर देख रहे हैं लाइन, ये क्लच हाउसिंग है क्योंकि क्लच को ढक के रखना पड़ता है तो ये उसको कवर करके रखता है। ये डायफ्राम स्प्रिंग है जो यहाँ पर आप देख रहे हैं रेड कलर की, ये डायफ्राम स्प्रिंग है जो प्रेशर प्लेट के साथ ही फिक्स होती हैं। यहाँ पर ये प्रेशर प्लेट आप देख रहे हैं, ये प्रेशर प्लेट है, प्रेशर प्लेट पर ही फिंगर लगे हुए होते हैं, डायफ्राम स्प्रिंग लगी होती है और ये क्लच प्लेट है और यहाँ सामने क्लच पेडल है। ये यहाँ पर जो आप ये देख रहे हैं ये पीछे फ्लाईव्हील है और फ्लाईव्हील के ऊपर ये क्लच प्लेट लगी हुई है और ये टॉर्सन स्प्रिंग लगी है, डैम्पिंग स्प्रिंग भी इसको बोला जाता है और लाइनरों को रिविट के द्वारा क्लच के साथ, क्लच प्लेट के साथ जोड़ा जाता है। तो ये था इसका construction. अब इसका वर्किंग समझते हैं। वर्किंग समझने से पहले हम एक बार इसके पार्ट्स देख लेते हैं कि जो क्लच जैसे इंजन और जो क्लच की जो पूरी असेंबली होती है उसके बीच में कौन-कौन से पार्ट होते हैं। सबसे पहले आप देख रहे हैं ये हिस्सा, ये देख रहे हैं आप, ये जो है ये इंजन की तरफ से लगा हुआ पोर्शन है, तो वहाँ पर ये फ्लाईव्हील लगा होता है नट बोल्ट के द्वारा। ये आप होल देख रहे हैं, ये होलों पे नट बोल्ट के द्वारा ये क्रैंक शाफ्ट के साथ बंधा हुआ रहता है। और ये फिर बीच में आप देख रहे हैं ये क्लच प्लेट है, क्लच प्लेट की दोनों तरफ लाइनर लगे रहते हैं जिसमें हब बना हुआ होता है, हब जो होता है शाफ्ट इस पर लगी हुई होती है। और ये जो पीछे आप देख रहे हैं ये प्रेशर प्लेट है, प्रेशर प्लेट का ही जो प्रेशर होता है क्लच प्लेट पे पड़ता है, जो क्लच को फ्लाईव्हील के साथ फ्रिक्शन करने में सहायता प्रदान करता है। और प्रेशर प्लेट के पीछे जो आप देख रहे हैं रिलीज बेयरिंग लगा रहता है। रिलीज बेयरिंग जो होता है, जो फिंगर या जो इसकी स्प्रिंग होती है, इन स्प्रिंगों में हमेशा दबाव डाल के रखता है। और ये क्लच लिंकेज है, ये जो आप देख रहे हैं पिन टाइप की, ये लिंकेज जो होता है ये क्लच पेडल के साथ अटैच रहता है। और ये पिन है जिस पिन पर ये जो क्लच फॉर्क होता है ये फॉर्क मूव करता है। और ये कवर है जो हाउसिंग है, ये हाउसिंग के द्वारा इस पूरी असेंबली को ढक कर रखा जाता है। अब इसकी वर्किंग समझते हैं कि ये वर्किंग कैसे करता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जो ये असेंबली है, ये असेंबली पूरी मैंने अभी आपको समझाई थी ये construction के साथ साथ। तो यहाँ पर अभी आप देख रहे हैं अभी ये क्लच की जो शाफ्ट है, आउटपुट शाफ्ट है, ड्राइव शाफ्ट है, ये घूम रही है। और ये घूम रही है, जब इसके घूमने से आप देख रहे होंगे यहाँ पर प्रेशर प्लेट और क्लच प्लेट भी कंटिन्यूसली घूम रही है। अब जब ये ड्राइव, जब हमें गियर चेंज करना होता है तो उस टाइम में जो ड्राइव है, ये ड्राइव यहाँ पर और यहाँ पर ये क्लच की ड्राइव जो है इसको डिसंगेज करना होता है। अब डिसंगेज करने के लिए हमें क्लच पेडल को दबाना पड़ता है। तो क्लच पेडल जब हम दबाते हैं तब आप देखिएगा यहाँ पर जी ये क्लच रुकेगा और ये शाफ्ट भी रुकेगी। ये दबाया और ये दबाने से क्या होगा, आप यहाँ पर देख रहे हैं ये रुक गया है, क्लच प्लेट रुक गई है। और इन यहाँ पर आप देख रहे हैं ये गैप आ गया, प्रेशर प्लेट, क्लच प्लेट और फ्लाईव्हील के बीच में गैप आ गया। तो गैप आने से क्या होता है, ये क्लच प्लेट रुक जाती है और ये शाफ्ट भी यहाँ पर रुक जाती है। एक बार और समझें इसको।
ये यहाँ पर देखें आप, अभी गियर घूम रहा है, शाफ्ट घूम रही है, शाफ्ट घूमने से फ्लाईव्हील और Clutch भी घूम रहा है। अब जब हम क्लच पेडल दबाते हैं, दबाने से ये गैप यहाँ पर इंक्रीज होता है। गैप इंक्रीज होने से आप यहाँ पर देख सकते हैं ये क्लच प्लेट रुक जाती है, क्योंकि ये गैप दोनों के बीच में आ गया है, फ्रिक्शन हो नहीं पा रहा है, फ्रिक्शन नहीं हो पा रहा है। तो अभी क्या होगा, इस कंडीशन में रियर व्हील को ड्राइव नहीं जा पाएगी। जैसे ही हम इसको इंगेज करते हैं, इंगेज करते हैं तो उस समय क्या होगा, ड्राइव रियर व्हील तक पहुंच सकती है, क्योंकि अभी शाफ्ट भी घूम रहा है, Clutch घूम रही है, फ्लाईव्हील घूम रही है, तो इस कंडीशन में रियर व्हील तक ड्राइव पहुंच रही है। जैसे ही इसको हम क्लच पेडल दबाते हैं, अब ड्राइव जो है इस कंडीशन में डिसएंगेज है, डिसएंगेज कंडीशन में ड्राइव को रियर व्हील तक नहीं पहुंचाया जा सकता है। तो ये आज इसका फंक्शन जो Singal plate clutch का है, इसका वर्किंग, इसका construction आपको समझ में आया होगा। तो थैंक यू।